Hello students, welcome to your chemistry class. बेटा ये नाइन्थ की केमिस्ट्री में हमारा सेकंड चैप्टर चल रहा है, is matter around us pure. इसमें ये आपका सेकंड वीडियो लेक्चर होगा। uh, देखो uh, इस जो फर्स्ट वीडियो लेक्चर था उसमें मैंने आपको सिर्फ प्योर सब्सटेंस और मिक्सचर के बारे में बताया था। अब देखो मैं आपको सिंपली क्वालि आपको uh, बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करूँगा इस लेक्चर में भी। देखो जो फर्स्ट चैप्टर था उसमें आपने पढ़ा था कि मैटर क्या होता है। मैटर आपके पास होता है आ, कोई भी सब्सटेंस जिसके पास मास हो और वॉल्यूम हो, ठीक है, जो स्पेस ऑक्यूपाई करे, ठीक है, जिसके पास मास हो और स्पेस ऑक्यूपाई करे उसको हम क्या बोलते थे, मैटर। अब देखो मैटर आपके पास प्योर मैटर भी प्योर भी हो सकता है और इम्प्योर भी हो सकता है, ठीक है। मैटर आपके पास प्योर भी हो सकता है, इम्प्योर भी हो सकता है। फर्स्ट बात करेंगे हम प्योर के बाद में, ठीक है। प्योर सब्सटेंस कौन से होंगे? Consist of only one type of particles. कि प्योर सब्सटेंस वो होंगे जो सिर्फ एक ही टाइप के पार्टिकल्स कंसिस्ट करेंगे, जिसमें जो सिर्फ एक ही टाइप के पार्टिकल से बना होगा उसको हम क्या बोलेंगे, प्योर सब्सटेंस, ठीक है। सेकंड आ गया आपके पास इम्प्योर। इम्प्योर क्या होगा? Consist of two or more types of particles. की ऐसा सब्सटेंस जो दो या दो से ज़्यादा टाइप्स के पार्टिकल्स से मिलकर बना हो उसको हम क्या बोलेंगे, इम्प्योर पार्टिकल, इम्प्योर सब्सटेंस, ठीक है। एग्जाम्पल देखो आप, copper, oxygen, pure water, carbon dioxide etcetera. ये क्या है आपके पास, प्योर सब्सटेंस है, ठीक है। कॉपर क्यों? कॉपर जो होगा वो सिर्फ कॉपर के ही पार्टिकल से ही बना होगा, है ना, तो इसलिए कॉपर आपके पास प्योर सब्सटेंस आ गया। ऑक्सीजन जो एलिमेंट है आपके पास, ऑक्सीजन O2 की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, लेकिन इसमें जो भी पार्टिकल्स होंगे सारे के सारे ऑक्सीजन के पार्टिकल्स होंगे, तो ये भी आपके पास प्योर सब्सटेंस आ गया। नेक्स्ट आ गया प्योर वाटर। तो प्योर वाटर होता है आपके पास H2O। तो आप जब भी देखोगे आप इसके हर एक पार्टिकल क्या होगा, H2O का के ही होंगे, मीन्स वाटर के पार्टिकल्स जो होंगे वो H2O ही होगा, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड में भी सेम आपके पास क्या होगा, प्योर सब्सटेंस है। अब देखो इम्प्योर में टी, जब आप टी बनाते हो, चाय बनाते हो घर में, तो आप देखो उसमें क्या होता है, मिल्क, वाटर, फिर आप शुगर, तो सब कुछ मिक्स करते हो, है ना। तो यहाँ पे अलग अलग टाइप के दो से या दो या दो से ज़्यादा टाइप के पार्टिकल सॉरी सब्सटेंस को आप मिक्स करके बना रहे हो। एक एयर जो हो गया, एयर में आपके पास डिफरेंट डिफरेंट गैसेस होंगी, आपके पास डस्ट पार्टिकल भी होंगे कुछ। लेमोनेड, इसमें वाटर है आपके पास, आप शुगर मिक्स करोगे, लेमन जूस आप डालोगे उसमें, तो ये क्या आपके पास इम्प्योर। अब प्योर सब्सटेंस में आप एलिमेंट को भी रखते हो और कंपाउंड को भी, ठीक है। प्योर सब्सटेंस में आप एलिमेंट को भी रखते हो और कंपाउंड को भी। एलिमेंट क्या होता है, ठीक है, एलिमेंट क्या होते हैं, it is a pure substance which is made up of only one type, ठीक है।
क्या बोल रहा है? ये प्योर सब्सटेंस होता है जो सिर्फ एक ही टाइप के पार्टिकल से बना होता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल कॉपर, तो कॉपर सिर्फ कॉपर के ही पार्टिकल से बना होगा, है ना। Sorry, one type, one kind of, one type या वन काइंड ऑफ पार्टिकल्स, ठीक है। नेक्स्ट आ गया आपके पास compound. It is a pure substance which is obtained by the chemical combination of two or more element in a fixed ratio by mass. क्या बोल रहा है कि दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट के कॉम्बिनेशन से जो आपके पास कंपाउंड बनता है <clears throat> वो भी आपके पास प्योर सब्सटेंस है। फॉर एग्जांपल वाटर, है ना। अब देखो जो आपके पास इम्प्योर सब्सटेंस थे उनको हम मिक्सचर भी बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपके पास मिक्सचर क्या थी, ऐसा सब्सटेंस जिसको आप दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंस को मिक्स करने के बाद ऑब्टेन करते हो, ठीक है। मिक्सचर भी अब दो टाइप की होगी, मीन्स इम्प्योर सब्सटेंस को आप मिक्सचर भी कह सकते हो। तो आपके पास मिक्सचर भी दो टाइप की होती है, होमोजीनियस एंड हिट्रोजीनियस, ठीक है। होमोजीनियस में क्या होता है, it consist of single phase, और जो हिट्रोजीनियस है वो it consist of two or more phase. कि जो आपके पास होमोजीनियस है वो सिर्फ उसमें सिंगल फेस होगा, और जो हिट्रोजीनियस है उसमें आपके पास टू या दो से दो या दो से ज़्यादा फेस होंगे, ठीक है। Homo means same, hetero means different. देखो फॉर एग्जांपल साल्ट सोल्यूशन, अब जब आप वाटर में साल्ट मिक्स करते हो तो आपके पास जो सोल्यूशन बनता है वो पूरा एक ही जैसा बनता है, वन फेस मीन्स एक ही जैसा बनता है वो, ठीक है। लेकिन आप यहाँ पे देखो सेकंड एग्जाम्पल देखो आप हिट्रोजीनियस की, तो वहाँ पे क्या होगा, सैंड इन वाटर। जब आप वाटर में सैंड मिक्स करते हो तो आपको सैंड अलग दिखती है, वाटर अलग दिखता है, तो वो क्या है, हिट्रोजीनियस मिक्सचर। और साल्ट सोल्यूशन क्या है, होमोजीनियस सोल्यूशन। अब आप लोग मुझे बताओगे कि अगर आप वाटर में सॉरी ऑयल मिक्स करो तो वो क्या होगा, होमोजीनियस मिक्सचर होगा या हिट्रोजीनियस मिक्सचर होगा, ठीक है। ये आपने पहले आपको होमोजीनियस और हिट्रोजीनियस की डेफिनेशन पढ़नी है, उसके बाद आप बताओगे कि वो होमोजीनियस होगा या हिट्रोजीनियस। थैंक यू बेटा।